एक हिंदू सन्यासी अपने शिश्यों के साथ गंगा नदी के तट पर नहाने पहुँचा. वहाँ एक ही परिवार के कुछ लोग अचानक आपस में बात करते करते एक दूसरे पर क्रोधित हो उठे और जोर जोर से चिल्लाने लगे. सन्यासी यह देख तुरंट पल्टा और अपने शिश्यों से पूछा, क्रोध में लोग एक दूसरे पर चिल्लाते क्यूं हैं? शिश्य कुछ देर सोचते रहे, एक ने उत्तर दिया, क्यूंकि हम क्रोध में शान्ती खो देते हैं इसलिए. पर जब दूसरा व्यक्ति हमारे सामने ही खड़ा है, तो भला उस पर चिल्लाने की क्या जरूरत है? जो कहना है वो आप धीमी आवाज में भी तो कह सकते हैं, सन्यासी ने पुना प्रश्न किया. कुछ और शिश्यों ने भी उत्तर देने का प्रयास किया, पर बाकी लोग संतुष्ट नहीं हुए. अन्तता सन्यासी ने समझाया, जब दो लोग आपस में नाराज होते हैं, तो उनके दिल एक दूसरे से बहुत दूर हो जाते हैं. और इस अवस्था में वे एक दूसरे को बिना चिल्लाए नहीं सुन सकते. वे जितना अधिक क्रोधित होंगे, उनके बीच की दूरी उतनी ही अधिक हो जाएगी और उन्हें उतनी ही तेजी से चिल्लाना पड़ेगा. क्या होता है जब दो लोग प्रेम में होते हैं? तब वे चिल्लाते नहीं, बलकि धीरे धीरे बात करते हैं, क्योंकि उनके दिल करीब होते हैं, उनके बीच की दूरी नाम मात्र की रह जाती है. सन्यासी ने बोलना जारी रखा, और जब वे एक दूसरे को हद से भी अधिक चाहने लगते हैं, तो क्या होता है? तब वे बोलते भी नहीं, वे सिर्फ एक दूसरे की तरफ देखते हैं और सामने वाले की बात समझ जाते हैं. प्रिय शेश्यों, जब तुम किसी से बात करो, तो ये ध्यान रखो कि तुम्हारे हृते आपस में दूर न होने पाएं, तुम ऐसे शप्त मत बोलो, जिससे तुम्हारे बीच की दूरी बढ़ी नहीं. तो एक समय ऐसा आएगा कि ये दूरी इतनी अधिक बढ़ जाएगी क तुम्हें लोटने का रास्ता भी नहीं मिलेगा. इसलिए चर्चा करो, बात करो लेकिन चिलाओ मत.